जैसा कि आप सभी को पता है, पिछले लेक्चर में हम क्या पढ़ रहे थे? रेशमीकरण पढ़ रहे थे। रेशमीकरण, रेसिमाइजेशन, रेसिमाइजेशन, ठीक है। तो इसमें हमने क्या कहा था कि रेसमिक मिक्सचर बनता है। रेसमिक मिक्सचर मतलब मान लो ये बोतल है, इसके अंदर दो तरह के समावयवी हैं, ठीक है। क्या होंगे? दो तरह के समावयवी हैं, एक है 50% है इसके अंदर आर और 50% इसके अंदर क्या है, एस। तो ये दो तरह के समावयवों का सममोलर मिश्रण है। कैसा है? सममोलर मिश्रण, यानी कि दोनों समावयवी समान मात्रा में उपस्थित हैं। तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे, एक क्लॉकवाइज घुमाएगा, एक आर है एक एस है, हो सकता है कि ये डी हो और ये एल हो। डी और एल तो समझते हैं ना, अब तक समझ, अब तक यही तो पढ़ा रहे थे हम, डी और एल, ठीक है। डी का मतलब क्या है, क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा हो, और एक क्या कर रहा हो, एंटी क्लॉकवाइज। आर एस का मतलब क्या है, एक आइसोमर होगा जो आर होगा, दूसरा होगा एस, यानी कि एक होगा डेक्स्ट्रो रोटेटरी और एक होगा लीवो रोटेटरी। कोई सा भी हो सकता है डी और एल, ठीक है। डेक्स्ट्रो रोटेटरी हो सकता है ये लीवो हो, ये डेक्स्ट्रो हो, है ना, ये भी हो सकता है। मैं तो अभी एक अंदाज़ा बता रही हूँ, ठीक है। तो क्या होगा, एक इनमें से ऐसा होगा जो पीपीएल को क्या घुमा रहा है, क्लॉकवाइज घुमा रहा है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। एक ऐसा होगा जो क्या घुमा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा है, लीवो रोटेटरी है, है ना। तो क्या होगा कि ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देंगे, ओवरऑल कैंसिल कर देंगे, ओवरऑल कैंसिल कर देंगे। और अगर कैंसिल कर देंगे तो ये जो मिक्सचर होता है, रेसिमिक मिक्सचर होता है, ये कैसा होता है, ऑप्टिकली, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। ये हम बता चुके हैं पिछले लेक्चर में, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। रेसिमिक मिक्सचर को हम प्लस माइनस या डी और एल से भी प्रदर्शित करते हैं, से भी प्रदर्शित करते हैं। यानी कि ये जो रेसिमिक मिक्सचर है इसको हम क्या बोलते हैं, डी एल या प्लस माइनस से भी प्रदर्शित करते हैं। डायरेक्ट क्या लिख देंगे हम यहाँ पर, ये प्लस माइनस हो गया, और जहाँ पर आपको प्लस माइनस एक साथ लिखे हुए मिले इसका मतलब क्या है कि प्लस आइसोमर भी बन रहा है और माइनस आइसोमर भी है, और दोनों बराबर मात्रा में है। तो ये ओवरऑल कैसा हो जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के प्रभाव को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। तो इसे डी एल से भी प्रदर्शित करते हैं या प्लस माइनस से भी प्रदर्शित करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि डी और एल समावयवियों का सममोलर मिक्सचर क्या कहलाता है, रेसमी मिक्सचर कहलाता है, रेसिमिक मिक्सचर कहलाता है। और ये जो प्रोसेस है कि जो पहले अलग-अलग देखा जाए, अगर डी अलग था, एल अलग था, जब ये अलग-अलग थे, मिक्सचर में नहीं थे, तब ये क्या था, ऑप्टिकली एक्टिव, ये भी क्या था, ऑप्टिकली एक्टिव। तो जब कोई समावयवी पहले ऑप्टिकली एक्टिव था, लेकिन जब उसका मिक्सचर बना दिया, रेसमिक मिक्सचर, तो वो क्या हो गया, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रेसमिकीकरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेसमिकीकरण बोलते हैं, रेसिमाइजेशन, ठीक है। तो आगे देखते हैं, मिटा दूं, समझ में आया इतना, आगे देखते हैं।
ठीक है, तो हमने मिक्सचर तो बना दिया भाई आर और एस, या मान लो कोई रिएक्शन हुई हमने बना दिया, या कोई रिएक्शन हुई जिसमें हमको दोनों तरह के समावयवी भी प्राप्त हो रहे हैं, आर भी प्राप्त हो रहा है और हमको एस भी प्राप्त हो रहा है, दोनों 50-50% में हैं। ठीक है, तो हमारा कोई ऐसा रिएक्शन है जिसमें आर भी बना और एस भी बना, मतलब दोनों तरह के समावयवी भी बने, एक डी डी डेक्स्ट्रोरोटेटरी है और एक क्या है लेवोरोटेटरी है, ये तो मिक्सचर बन गया। ठीक है, अब हम उस मिक्सचर में से अपने इनेंशियोमर्स को कैसे प्राप्त करेंगे, कैसे हम उसमें से दोनों को अलग कैसे करें, क्या देख के बीन के अलग करोगे? नहीं ना, उसकी कई सारी विधियां हैं, तो वो हम विधियों को पढ़ने वाले हैं कि अगर हमारे पास कोई रेसमिक मिक्सचर है तो उससे हम इनेंशियोमर्स को अलग कैसे करें, यानी हमारे प्रतिबिंब समावयवों को अलग कैसे करें। तो जो हम पढ़ने वाले हैं वो है रेसमिक मिश्रण का वियोजन, या कहें रेसमिक मिश्रण का किसमें, प्रतिबिंब समावयवियों में वियोजन, समावयवियों में वियोजन कैसे होता है देखेंगे। यानी कि हमें आर और एस को अलग-अलग करना है, दोनों को अलग-अलग करना है, कैसे करेंगे ये तो भाई बहुत वही वाला हिसाब हो गया, कौन सा, कि क्या करना है, पानी में से चीनी को अलग करना है। ठीक है, दोनों मिक्सचर बन गए, अब अलग करना है तो उसके लिए अलग-अलग विधि है, कर सकते हैं, वही इम्पॉसिबल तो नहीं है, कर सकते हैं सब कुछ। तो ये भी पॉसिबल है, इसे भी कर सकते हैं, इसकी कुछ विधियां हैं। ठीक है, तो हम वो विधियों को पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी विधियां हैं, हम उनका यूज़ करके उनको प्रतिबिंब समावयवों को अलग कर सकते हैं, यानी कि हम, हम प्राप्त कर सकते हैं आर और एस को अलग-अलग प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो यह निम्नलिखित विधियों द्वारा, निम्नलिखित विधियों द्वारा संपन्न होता है। कई सारी विधि हैं, वन बाय वन पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे यांत्रिक पृथक्करण। क्या है? यांत्रिक पृथक्करण, मैकेनिकल सेपरेशन, यांत्रिक पृथक्करण क्या होगा भाई? यांत्रिक पृथक्करण मतलब किसी यंत्र की सहायता से या हाथों से आइसोमर्स को अलग करना, आर को अलग करना, एस को अलग करना। अब तुम समझ सकते हो कितना मुश्किल काम है, है ना। क्या होगा, ये जो विधि है किसने यूज़ की थी? लुइस पास्चर, जो सबसे पहले जिन्होंने पृथक्करण किया था समावयवियों का, वो कौन थे? लुइस पास्चर थे। उन्होंने क्या किया था कि जो उनका जो पास जो समावयवी था, कौन सा था? अमोनियम। उनके पास अमोनियम टार्ट्रेट का मिक्सचर था, एक अमोनियम टार्ट्रेट का मिश्रण था, उसमें क्या थे? आर और एस, यानी कि डी और एस दोनों तरह के समावयवी थे। तो इस विधि का प्रयोग किसने किया था? लुइस पास्चर ने किया था सबसे पहले, अ, समावयवियों को पृथक करने के लिए। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इस विधि का प्रयोग किसने किया था? लुइस पाश्चर ने। किसके लिए किया था? अमोनियम टार्ट्रेट के मिश्रण या कैसा? रेसमिक मिश्रण को पृथक करने के लिए, रेसमिक मिश्रण का पृथक्करण करने के लिए, ठीक है। यानी कि उनके पास अमोनियम टार्ट्रेट का मिक्सचर था, तो क्या हुआ, उन्होंने उसके क्रिस्टल बनाए। जो मिक्सचर था उसमें क्या थे? क्रिस्टल थे। जब उन्होंने माइक्रोस्कोप के नीचे देखा, उन क्रिस्टल को देखा, तो उन्हें पता चला कि ये जो क्रिस्टल हैं दो तरह के हैं। क्रिस्टल कैसे हैं? दो तरह के हैं। तो उन्होंने क्या किया, हाथों से क्रिस्टल को, यानी माइक्रोस्कोप में देखकर हाथों से क्रिस्टल को अलग-अलग किया, ठीक है। और जब क्रिस्टल अलग-अलग हो गए, जब उन्होंने एक को घोला और पीपीएल पास की, तो देखा कि वो ऑप्टिकली एक्टिव हो गया, है ना। मिक्सचर था तो कैसा था? ऑप्टिकली इनएक्टिव, क्योंकि दोनों एक दूसरे के प्रभाव को क्या कर देते हैं? नष्ट कर देते हैं। तो उन्होंने क्या किया, हाथ से अलग किए, देखकर क्रिस्टल के स्ट्रक्चर पहचान कर, दो तरह के क्रिस्टल थे उनको अलग किया, फिर एक तरह के क्रिस्टल को घोला पानी में, देखा कि सच में सेपरेशन हुआ है या नहीं, तो देखा कि वो ऑप्टिकली एक्टिव हो गया। और ऑप्टिकली एक्टिव हो गया इसका मतलब कि वो सेपरेट हो गया, अब वो मिक्सचर में नहीं है, वो अलग है, प्योर है। और प्योर है तो कैसा होगा? ऑप्टिकली एक्टिव। तो ऑप्टिकली एक्टिव हो गया। तो इस तरह से हम यांत्रिक पृथक्करण कर सकते हैं हाथों की सहायता से या किसी मशीन की सहायता से। लेकिन ये बहुत ही टीडियस वर्क है, यानी कि इसमें बहुत ही थका देने वाला काम है। कौन करेगा सारे क्रिस्टल्स को, छोटे-छोटे क्रिस्टल्स होते हैं उनको अलग कौन करेगा बैठकर हाथ से, है ना। तो इसका मतलब ये जो विधि है बहुत थकाने वाली विधि है, इसलिए बहुत ज़्यादा उपयोग में नहीं ली जाती। तो हम लिख सकते हैं कि यह विधि, यह विधि इस तथ्य पर आधारित है, यह विधि इस तथ्य पर आधारित है कि विभिन्न प्रतिबिंब समावयवी, प्रतिबिंब समावयवी अलग-अलग प्रकार के क्या बनाते हैं? क्रिस्टल बनाते हैं। मतलब उनके क्रिस्टल में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। तो अलग-अलग प्रकार के कैसे? प्रतिबिंब रूप, यानी कि ये भी इनएंशियोमर्स ही होते हैं। प्रतिबिंब रूप क्रिस्टल बनाते हैं। और अगर दो तरह के क्रिस्टल होंगे तो हम उनको अलग कर सकते हैं किसी मशीन की सहायता से, है ना। तो क्या कर सकते हैं, किसी उपकरण की सहायता से अलग कर सकते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के क्रिस्टल बनाते हैं, यहीं पर लिख देते हैं, जिनको, जिनको यांत्रिक उपकरणों की सहायता से क्या कर सकते हैं हम? पृथक कर सकते हैं। उपकरणों की सहायता से उनको हम क्या कर सकते हैं? पृथक कर सकते हैं। इस विधि का यूज़ सबसे पहले किसने किया था? लुइस पास्चर। लेकिन उन्होंने किसी उपकरण का नहीं, बल्कि किसका यूज़ किया था? हाथों का। क्रिस्टल को अलग करने के लिए हाथों का यूज़ किया था, क्योंकि ये विधि बहुत थका देने वाली है, इसलिए बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होती। ठीक है, दूसरी विधि क्या है? दूसरी विधि इससे तो अच्छी है। सेकेंड मेथड जो है वो है बायोलॉजिकल सेपरेशन। बायोलॉजिकल सेपरेशन मतलब जिसे बोलेंगे हम जैव रासायनिक पृथक्करण। ये क्या है? बायोकेमिकल सेपरेशन। बायोकेमिकल सेपरेशन, जैव रासायनिक पृथक्करण। इसमें क्या करते हैं कि इसमें ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म की सहायता ली जाती है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव होते हैं, उनकी सहायता ली जाती है। तो क्या होता है, जो हमारे प्रतिबिंब रूपी है, मिक्सचर है, उस पर हम क्या करते हैं कि जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, उनको उगाते हैं। तो कुछ सूक्ष्म जीव क्या करते हैं कि कुछ सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जो किसी एक आइसोमर, मतलब आर और एस का मिश्रण है, तो हो सकता है कि वो केवल किसी एक आइसोमर एस पर अभिक्रिया करता हो, तो एस पर अभिक्रिया करेगा और उसको क्या कर देता है, नष्ट कर देता है, उसको खा जाता है, उसको पूरी तरह से नष्ट कर देता है। तो हमारे पास बचता क्या है, उसने अभिक्रिया किस पर की, केवल एस पर, तो बच क्या गया, आर बच गया, और आर बच गया तो इसका मतलब एस तो खत्म हो गया, बच गया आर, तो आर क्या हो गया, एस से सेपरेट हो गया। तो इसको हम क्या बोलते हैं, बायोकेमिकल मेथड। इसमें सूक्ष्म जीवों की सहायता से सेपरेट किया जाता है, सूक्ष्म जीव किसी एक आइसोमर को खत्म कर देते हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि अनेक कौन, सूक्ष्म जीव रेसमिक मिश्रण पर, अनेक सूक्ष्मजीव रेशमिक मिश्रण में क्या करते हैं, बढ़ते हैं, मिश्रण में बढ़ते हैं। ठीक है, तो एक प्रतिबिंब को एक क्या कर देते हैं, वो एक प्रतिबिंब रूप को क्या कर देते हैं, बढ़ते हैं, जो कि किसी एक प्रतिबिंब रूप को क्या कर देते हैं? तेजी से, तेजी से नष्ट कर देते हैं। यानी एक फॉर्म, दो थे ना, आर होगा एक एस होगा या डी होगा एक एल होगा। मान लो डी पर रिएक्ट किया, डी को खत्म कर दिया, तो बचेगा क्या? केवल एल। तो किसी एक रूप को क्या कर देते हैं? नष्ट कर देते हैं, ठीक है। तो बचा हुआ, तो बचा हुआ रूप कैसा रह जाता है? तो जो बचा हुआ रूप है, बचा हुआ इनेंशियोमर क्या होता है? ऑप्टिकली एक्टिव हो जाता है। क्यों ऑप्टिकली एक्टिव हो गया? क्योंकि एक फॉर्म तो नष्ट हो गई, बची क्या है? दूसरी फॉर्म जो कि प्योर है, यानी डी फॉर्म नष्ट हो गई, बचा क्या? एल। और एल बचा है तो मैं उसको जल में घोलूंगी, पीपीएल पास करूंगी तो क्या करेगा? पीपीएल को क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि एल है तो एंटी क्लॉकवाइज घुमा देगा, यानी ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। तो इस तरह से क्या किया जाता है? जीवाणुओं की सहायता से एक को, एक रूप को नष्ट कर दिया जाता है और क्या एक, एक फॉर्म प्राप्त होती है जो कि क्या होती है? ऑप्टिकली एक्टिव। इस विधि का प्रयोग भी किसने किया था? इसका प्रयोग भी लुइस पाश्चर ने ही किया था। ये विधि भी किसने बताई थी? इस विधि का प्रयोग भी किसने किया था? लुइस पाश्चर ने किया था, ठीक है। उन्होंने क्या किया था? उनके पास क्या थे? अमोनियम टार्ट्रेट थे। तो अमोनियम टार्ट्रेट पर कौन किसको उगाया? पेनिसिलियम, पेनिसिलियम ग्लोकम को उगाया। तो जब क्या किया इन्होंने, जब अमोनियम टार्ट्रेट के रेसमिक मिश्रण पर किसको? पेनिसिलियम ग्लोकम को उगाया तो किसको उगाया? पेनिसिलियम, पेनिसिलियम ग्लोकम को उगाया तो, तो वह डी आइसोमर को, डी आइसोमर को क्या कर देता है? नष्ट कर देता है। यानी कि ये किस पर रिएक्ट करता है? डी, डी और एल दोनों का मिक्सचर था, किस पर रिएक्ट करेगा? डी पर रिएक्ट करेगा और उसे नष्ट कर देगा, तो बचेंगे क्या? केवल एल बचेंगे, है ना। तो बचा हुआ जो, बचा हुआ जो क्या कहते हैं हमारा बचा हुआ जो रूप होगा वो कैसा हो जाएगा? ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? ऑप्टिकली एक्टिव। तो जल्दी से नोट कीजिए, फिर देखते हैं अगली विधि। ठीक है, नोट किया, आगे चलते हैं।
जो तीसरी विधि है वो है साल्ट फॉर्मेशन मेथड। क्या है? केमिकल मेथड भी बोलते हैं इसे। जो तीसरी विधि है वो कौन सी है? रासायनिक विधि। रासायनिक विधि, रासायनिक विधि मतलब केमिकल मेथड, यानी कि हम उसका रिएक्शन कराएंगे, केमिकल रिएक्शन। इसको क्या कहते हैं? लवण निर्माण विधि भी बोलते हैं। क्या कहते हैं इसे? लवण निर्माण विधि भी कहते हैं। लवण निर्माण विधि भी कहते हैं, या इसे क्या कहते हैं? या इसे डाया स्टीरियो आइसोमर्स, आइसोमर्स में परिवर्तन द्वारा वियोजन भी कहते हैं। डायस्टीरियो आइसोमर्स में परिवर्तन द्वारा वियोजन, या इसे लवण निर्माण विधि भी कहते हैं। एक तरह का सॉल्ट फॉर्म किया जाता है। हमें क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास मिक्सचर है, ठीक है, मिक्सचर है, उसमें एक आर होगा, एक एस रूप होगा, तो हम उसे किस में परिवर्तित कर देते हैं, जो इनेंशियोमर्स थे हमारे पास मिक्सचर में, उनको हम चेंज कर देते हैं किसमें, डायास्टीरियो आइसोमर्स में, उनका लवण बना देते हैं, उनकी रिएक्शन करा देते हैं, केमिकल रिएक्शन, और उनको किस में परिवर्तित कर देते हैं, डायास्टीरियो आइसोमर्स। और हम जानते हैं, ये हम देख चुके हैं, जो हमारे इनेंशियोमर्स होते हैं उनकी सारी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ एक जैसी होती हैं, तो उन्हें पृथक करना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन जो अप्रतिबिंब रूपी होते हैं, यानी डायास्टीरियो आइसोमर्स होते हैं अप्रतिबिंब रूपी, ये तो क्या होते हैं, मिरर इमेज है ही नहीं, और मिरर इमेज है ही नहीं तो इनकी केमिकल फिजिकल सारी प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी, अलग होंगी, यानी कि इनके गुण अलग-अलग होंगे। तो इसका मतलब जैसे ही हम इनेंशियोमर्स को किसमें परिवर्तित कर देते हैं, डायास्टीरियो आइसोमर्स में परिवर्तित कर देते हैं, अप्रतिबिंब रूपी में परिवर्तित कर देते हैं, तो दोनों की रिएक्शंस क्या होंगी, एक दो मिक्स, दो, दो आर और एस का मिक्सचर था, हमने दोनों को किसमें परिवर्तित कर दिया, डायास्टीरियो आइसोमर्स में, तो दोनों की जो प्रॉपर्टीज़ होंगी केमिकल और फिजिकल, दोनों क्या होंगी, बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो जाएंगी, क्योंकि डायास्टीरियो आइसोमर्स की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो सेम नहीं होती, क्योंकि वो मिरर इमेज है ही नहीं। जब मिरर इमेज है ही नहीं तो प्रॉपर्टीज़ सेम क्यों होंगी, इसलिए इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं। तो इस तरह से हम उनको पृथक्करण कर सकते हैं। पहले उनका क्या करते हैं, डायास्टीरियो आइसोमर्स में परिवर्तन करते हैं, उनका लवण बनाते हैं। फिर क्या करते हैं उनको, जैसे ही वो डायास्टीरियो आइसोमर्स में पृथक हो जाते हैं, फिर बहुत सारी विधियों का जैसे प्रभाजी, क्रिस्टलाइन, आसवन वगैरह का यूज़ करके इनको क्या कर लेते हैं, अलग-अलग कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे, तो ये जो विधि है ये एक सबसे अच्छी विधि है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह पृथक्करण की सबसे अच्छी या यूँ कह लें उपयोगी विधि है, सबसे अच्छी विधि है। इसमें क्या करते हैं हम, इसमें जो मिक्सचर है आर और एस का, तो किसी एक को हम क्या कर देंगे, डायस्टीरियो आइसोमर में परिवर्तित कर देते हैं। किसी एक फॉर्म को, आर को या एस को क्या कर देंगे, डायस्टीरियो आइसोमर्स यानी अप्रतिबिंब रूपी में परिवर्तित कर देंगे। तो जैसे ही वो अप्रतिबिंब रूपी में परिवर्तित हो जाएगी, उसकी प्रॉपर्टीज दूसरे वाले से क्या हो जाएंगी, बिल्कुल भिन्न हो जाएंगी, और इस तरह से हम उनको सेपरेट कर सकते हैं। तो क्या लिखेंगे इसमें, इसमें प्रतिबिंब, इसमें किसी एक लिखें, किसी एक प्रतिबिंब रूप को किसमें परिवर्तित कर देते हैं, अप्रतिबिंब, अप्रतिबिंब रूप में परिवर्तित कर देते हैं, यानी डायस्टीरियो आइसोमर में परिवर्तित कर देते हैं। आर या एस या डी और एल जो भी था उसमें से किसी एक को क्या बना देते हैं, डायस्टीरियो आइसोमर्स, अप्रतिबिंब रूप बना देते हैं। ठीक है, फिर क्या होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि जो अप्रतिबिंब रूपी होते हैं वो क्या होते हैं, अप्रतिबिंब रूपी भौतिक तथा रासायनिक गुणों में क्या करते हैं, भिन्नता प्रदर्शित करते हैं। क्योंकि डायस्टीरियो आइसोमर्स के तो गुण बहुत ही डिफरेंट होंगे एनेंशियोमर से, तो भिन्नता प्रदर्शित करते हैं। तो क्या किया जा सकता है, इसलिए करते हैं। अतः, अतः क्या है, अतः किसके द्वारा, बहुत सारी विधियों के द्वारा है, जैसे प्रभाजी, क्रिस्टलन, आश्वन, क्या कर सकते हैं हम, प्रभाजी, क्रिस्टलन, आश्वन आदि आदि का उपयोग करके अप्रतिबिंब रूपियों को अलग कर लेते हैं।
ठीक है, जैसे ही वो एक फॉर्म डायस्टीरियो में चेंज होगी तो क्या होगी, तो जो एक एल डी फॉर्म थी मान लो चेंज हो गई किसमें, अप्रतिबिंब रूपी में, दूसरी तो एस बची हुई है, और अप्रतिबिंब रूपी और एस दोनों की प्रॉपर्टीज क्या होंगी, अलग-अलग होंगी, तो हम उनको अब आसानी से सेपरेट कर सकते हैं। किसके थ्रू, प्रवाजी क्रिस्टलन, आसवन आदि का यूज़ करके उन दोनों को आपस में सेपरेट कर सकते हैं, क्योंकि वो दोनों अब आप, आपस में एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं रहे। जब वो इनेंशियोमर्स थे तब मिरर इमेज थे, लेकिन जैसे ही वो डायस्टीरियो आइसोमर में चेंज हो गए तो वो दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं रहे, तो दोनों में रिलेशन क्या होगा, अप्रतिबिंब रूपियों का। और इस तरह से हम इन विधियों का यूज़ करके उनको पृथक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम रिजोल्यूशन करते हैं रेसिमिक मिक्सचर का। नोट कीजिए जल्दी, नोट कीजिए जल्दी से। ठीक है, और जैसे ही हम एक बार उनको डायस्टीरियो आइसोमर्स में चेंज कर दें या फिर उनको डाया स्टीरियो आइसोमर में चेंज कैसे करते हैं, ये हम कई तरीके से करते हैं। अम्ल का उपयोग करके, क्षार का उपयोग करके, अमीनों का, अमीन समूहों का उपयोग, अमीन यौगिक जो होते हैं अमीनों का उपयोग करके, या फिर क्रोमेटोग्राफी होती है, क्रोमेटोग्राफी द्वारा उपयोग करके उनको हम चेंज कर सकते हैं। उसकी कई सारी विधियाँ हैं कि हम उनको डायस्टीरियो आइसोमर में चेंज कैसे करें। जब आप हायर क्लासेस में जाएंगे तो आप पढ़ेंगे। ठीक है, मिटा दूँ। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है असममित संश्लेषण, एसिमेट्रिक सिंथेसिस। क्या होता है भाई ये, इसका तो बहुत महत्व है, इसके ऊपर तो पूरी एक एसिमेट्रिक सिंथेसिस की पूरी केमिस्ट्री चलती है, जिसमें हम क्या पढ़ते हैं, एसिमेट्रिक सिंथेसिस पढ़ते हैं। लेकिन वो हायर क्लासेस एमएससी वीएमएससी में जब आप जाओगे तब पढ़ोगे, या किसी हायर स्टडी में जाओगे तब जाके पढ़ोगे एसिमेट्रिक सिंथेसिस। यहाँ तो आपको केवल इंट्रोडक्शन दिया गया है असममित संश्लेषण का। असममित संश्लेषण, ठीक है, उसको बोलते हैं एसिमेट्रिक सिंथेसिस। क्या है ये एसिमेट्रिक सिंथेसिस, देखते हैं। तो डेफिनेशन क्या है इसकी, क्या है असममित संश्लेषण? अगर सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो हमारे पास कोई एक ऐसा मॉलिक्यूल हो जो सममित हो, सममित मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव हो, उसके अंदर कुछ भी सिमेट्री एलिमेंट उपस्थित हो, उससे हमें क्या बनाना है, उसे हमें क्या करना है, उसे हमें असममित में चेंज करना है। असममित में मतलब उसे ऑप्टिकली इनएक्टिव है लेकिन उसको क्या बनाना है, ऑप्टिकली एक्टिव बनाना है। यहाँ पर रेसिमिक मिक्सचर नहीं है जो अभी हमने किया था कि रेसिमिक मिक्सचर में से अलग कर दो ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा, ना, वो नहीं करना हमको, रेशमिकीकरण वियोजन नहीं करना, बल्कि अलग से हमें क्या बनाना है, ऑप्टिकली इनएक्टिव को ऑप्टिकली एक्टिव बनाना है। यानी कि जो पहले ध्रुवण घूर्णक नहीं था उसको बाद में क्या करना है, ध्रुवण घूर्णक करना है रिएक्शन करा कर। तो ऐसे संश्लेषण को हम क्या कहते हैं, एसिमेट्रिक संश्लेषण कहते हैं। तो मैं डेफिनेशन लिखूं तो क्या लिख सकती हूँ कि सममित अणु का असममित अणु में परिवर्तन क्या कहलाता है? असममित असममित संश्लेषण कहलाता है। क्या कहलाता है? असममित संश्लेषण कहलाता है। यानी कि हमारे पास कोई ऐसा मॉलिक्यूल है सममित जो कि क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, उससे हमें क्या करना है, ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल का निर्माण करना है बिना किसी रेसमिक मिश्रण के मिश्रण का वियोजन किए हुए, तो उसे हम क्या कहते हैं, असममित संश्लेषण कहते हैं। यानी कि और इसमें हम यूज़ किसका करते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव अणुओं का। कोई ऑप्टिकली इनएक्टिव अणु है उसमें हम क्या करेंगे, हमारा कोई ऑप्टिकली एक्टिव ध्रुवण घूर्णक अणु का यूज़ करेंगे और बिना किसी रेसमिक मिक्सचर का वियोजन किए हुए उससे हम क्या करेंगे, किसी एक रूप को संश्लेषित करेंगे। जैसे प्रतिबिंब समावयव के दो रूप होंगे ना, कोई होगा एक आर, कोई एस या कोई होगा डी या एल, तो किसी एक रूप को संश्लेषित करेंगे। मान लो डी को संश्लेषित करना है तो किसी एक रूप का संश्लेषण करना, ऑप्टिकली एक्टिव होगा वो, तो उसी को हम क्या कहते हैं, तो उसी को हम कहते हैं asymmetric synthesis. दोनों का संश्लेषण नहीं करना, रेसमिक मिक्सचर नहीं बनाना भाई, हमें कोई एक रूप ही चाहिए। मान लो कोई रिएक्शन ऐसी है जिसमें हमें रेसमिक मिक्सचर प्राप्त हो रहा है, ठीक है, डी और एल मिल रहे हैं हमें, दोनों मिल रहे हैं, हम नहीं चाहते वही हमें डी और एल मिले, हम तो चाहते हैं कि हमें कोई एक मिले। तो हम क्या करेंगे, उसमें कुछ कायरल ऑक्सिलरी का यूज़ करेंगे। कायरल ऑक्सिलरी का मतलब ऐसी चीज़ों का यूज़ करेंगे, ऐसे रिएजेंट का यूज़ करेंगे जो खुद कैसे हों, ऑप्टिकली एक्टिव हों। तो जो इस तरह के जो रिएजेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, केवल किसी एक प्रतिबिंब रूप का ही निर्माण करते हैं, ठीक है, दूसरे का निर्माण नहीं करते। तो इस तरह से हमको रिएक्शन में केवल एक प्रतिबिंब रूप प्राप्त होता है और इसी को हम क्या कहते हैं, जहाँ पर दोनों मिलने वाले थे लेकिन केवल एक मिल रहा है, इसी को हम क्या कहते हैं, असममित संश्लेषण कहते हैं। I hope समझ में आ रहा होगा सिंपल लैंग्वेज में। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि इसी डेफिनेशन को दूसरे तरीके से लिख सकती हूँ, या जब किसी ऑप्टिकली इनएक्टिव यानी ध्रुवण अघूर्णक अणु से किसी ऑप्टिकली एक्टिव यानी ध्रुवण घूर्णक अणु का उपयोग कर उपयोग कर किसी ऑप्टिकली इनएक्टिव अणु से किसी ऑप्टिकली एक्टिव, एक्टिव मतलब ध्रुवण घूर्णक अणु का उपयोग कर क्या करते हैं, किसी एक उपयोग कर उपयोग करते हुए बिना रेसिमिक बिना रेसिमिक मिश्रण का वियोजन किए, यानी हमें रेसिमिक मिश्रण नहीं बनाना कि उसका वियोजन करना पड़े, हम तो चाहते हैं केवल एक ही मिले, रेसिमिक मिक्सचर मिले ही ना। तो बिना रेसिमिक मिश्रण का वियोजन किए हुए किसी ऑप्टिकली एक्टिव, या कहूँ किसी ऑप्टिकली एक्टिव यानी ध्रुवण घूर्णक, ऑप्टिकली एक्टिव मतलब ध्रुवण घूर्णक अणु के, किसी ऑप्टिकली एक्टिव अणु के एक ही प्रतिबिंब रूप का संश्लेषण, किसी एक प्रतिबिंब रूप का संश्लेषण क्या कहलाता है? असममित संश्लेषण कहलाता है। समझ में आया ना? क्या करना है कि हमारे पास जो मॉलिक्यूल था वो ऑप्टिकली इनएक्टिव था, ठीक है, उससे हमें रिएक्शन करानी है, तो हम उसकी रिएक्शन किससे कराएंगे? किसी ऑप्टिकली एक्टिव अणु से कराएंगे, ताकि हमको रेसिमिक मिक्सचर ना मिले। क्या ना मिले? रेसिमिक मिक्सचर ना मिले, कोई एक प्रतिबिंब रूप मिले हमको, ठीक है। और इसी फॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं? रेसिमिक मिक्सचर ना मिले तो उसका वियोजन नहीं करना पड़ेगा, है ना। तो हमें कोई रेसिमिक मिक्सचर ना मिले ताकि उसका वियोजन ना करना पड़े, कोई एक रूप प्राप्त हो। ऑप्टिकली एक्टिव समावयवी दो रूप होंगे ना, डी और एल, तो किसी ऑप्टिकली एक्टिव अणु का कोई एक रूप प्राप्त हो, या तो डी प्राप्त हो या एल प्राप्त हो, इसी को हम क्या कहते हैं? असममित संश्लेषण कहते हैं। इसके लिए भी कई विधियों का यूज़ किया जाता है। असममित संश्लेषण के लिए कई विधियां हैं। जब आप हायर classes पढ़ जाएंगे तो बहुत डिटेल में पढ़ेंगे असममित संश्लेषण, जिसमें हम कायरल ऑक्सिलरी का यूज़ करते हैं। तो हम नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है असममित संश्लेषण की विधियां। कई सारी विधियां हैं जिनका यूज़ किया जाता है एसिमेट्रिक सिंथेसिस में, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि यह निम्नलिखित विधियों द्वारा किया जाता है, किया जाता है। सबसे पहली विधि क्या है? जैसा कि अभी मैंने बताया, हम कोई रिएजेंट यूज़ करेंगे, काइलर, कायरल ऑक्सिलरी का यूज़ करेंगे। कायरल ऑक्सिलरी का मतलब एक ऐसा रिएजेंट यूज़ करेंगे जो खुद कैसा हो, कायरल हो, यानी ऑप्टिकली एक्टिव हो। कोई रिएजेंट भी हो सकता है, कोई सॉल्वेंट भी हो सकता है, या कोई उत्प्रेरक। तो कोई ऐसा रिएजेंट या सॉल्वेंट या उत्प्रेरक यूज़ करें जो खुद कैसा हो, ऑप्टिकली एक्टिव हो। तो पहली विधि तो यही है कि हम क्या कर सकते हैं कि ध्रुवण घूर्णक यानी ऑप्टिकली एक्टिव क्या ले सकते हैं, अभिकर्मक।
हम अभिकर्मक लेते हैं रिएक्शन में, या फिर ये उत्प्रेरक भी हो सकता है, ऑप्टिकली एक्टिव उत्प्रेरक, या विलायक भी हो सकता है। हम ऐसा कोई विलायक ले लें जो खुद कैसा हो, ऑप्टिकली एक्टिव हो, सॉल्वेंट। तो इनका प्रयोग करके, प्रयोग करके तो हम क्या करेंगे, हम कोई ऑप्टिकली एक्टिव रिएजेंट लेंगे या तो फिर उत्प्रेरक या विलायक का यूज़ करके किसी एक प्रतिबिंब रूप का संश्लेषण करेंगे। तो इसका यूज़ किसने किया था? एक साइंटिस्ट थे मैकवाल्ड। किसने? मैकवाल्ड ने। तो मैकवाल्ड ने क्या किया था कि इथाइल मिथाइल, ठीक है, किसका यूज़ किया था? Ethyl methyl malonic acid, malonic acid, ठीक है, किसका यूज किया था? इथाइल मिथाइल मेलोनिक एसिड के, मेलोनिक एसिड के ब्रूसिन के साथ बने लवण, ब्रूसिन के साथ बने लवण कौन था? इथाइल मिथाइल मेलोनिक एसिड था, उसका एक लवण बनाया किसके साथ? ब्रूसिन के साथ। उसका फिर यूज करते हुए तो ब्रूसिन के साथ बने लवण का उपयोग कर किसका निर्माण किया? आइसोवैलेरिक एसिड का निर्माण किया। अगर ब्रूसिन के साथ उसका लवण नहीं बनाते तो हमको रेसिमिक मिक्सचर प्राप्त होता। तो हमने क्या किया, पहले उसका ब्रूसिन के साथ, हमने नहीं, मैकवाल्ड ने क्या किया कि ब्रूसिन के साथ उसका लवण बनाया और उसका यूज़ करके किसका निर्माण किया? आइसोवैलेरिक एसिड का निर्माण किया। किसका? आइसोवैलेरिक एसिड का निर्माण किया, यूँ कहें कि असममित संश्लेषण किया आइसोवैलेरिक एसिड का। ठीक है, क्या है भाई ये मेलोनिक एसिड? मेलोनिक एसिड तो आप जानते ही हो ना क्या होता है, जिसमें दो सी ओ ओ एच ग्रुप लगे होते हैं, ठीक है, सी एच टू, उधर भी सी ओ ओ एच और इधर भी सी ओ ओ एच, है ना, और एच टू लगे होते हैं, वो तो होता है मेलोनिक एसिड। लेकिन मेलोनिक एसिड में एच की जगह एक जगह क्या लगा हुआ है, इथाइल, और दूसरी जगह क्या लगा हुआ है, मिथाइल। तो ये क्या है, यही है हमारा इथाइल मिथाइल मेलोनिक एसिड। ठीक है, इसका लवण बनाया किसके साथ, ब्रूसिन के साथ। ब्रूसिन लिया, जैसे कौन सा, नेगेटिव ब्रूसिन लिया, ब्रूसिन लिया, ब्रूसिन क्या लिया, नेगेटिव। नेगेटिव मतलब ब्रूसिन जो था वो ऑप्टिकली एक्टिव था, नेगेटिव साइन लगा हुआ है। नेगेटिव साइन का मतलब ये पीपीएल को क्या घुमाएगा, लीवो रोटेटरी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएगा। इसका मतलब ये पहले से क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव। ये कैसा था, ऑप्टिकली इनएक्टिव। ऑप्टिकली इनएक्टिव क्यों है, क्योंकि इसमें प्लेन मौजूद है। यहाँ से मैं काटूं तो सी ओ एच के सामने कौन आएगा, सी ओ ओ एच, इसका मतलब इसके अंदर तल उपस्थित है। तो ये कैसा था, ऑप्टिकली इनएक्टिव। ये क्या है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। ये कैसा है, ऑप्टिकली एक्टिव। तो हमने किसका यूज़ किया है, ऑप्टिकली एक्टिव पदार्थ का यूज़ किया है, है ना।
तो इसके साथ इसका क्या बनाया, इसके साथ इसका सॉल्ट बनाया और इसका यूज़ करके किसका निर्माण किया, वैलेरिक एसिड का निर्माण किया। इसका यूज़ करके उन्होंने संश्लेषण किया। तो क्या किया, ये माइनस के साथ बना हुआ लवण है, इसको क्या किया, हीट किया, इसको हाई टेम्परेचर पर हीट किया लगभग 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से जैसे ही गर्म करते हैं, जहाँ पर सी ओ एच लगाओ और उसे गर्म करते हैं तो वहाँ से सी ओ टू गैस क्या हो जाती है, बाहर निकल जाती है। और सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी तो बचेगा क्या, सी ओ ओ एच, एक तरफ बचा हुआ एच, एक तरफ सी एच थ्री और अब है एक तरफ सी टू एच फाइव। अब ये क्या बन गया, ये बन गया आइसो वैलेरिक एसिड बन गया। और ये कैसा होता है, ऑप्टिकली एक्टिव, क्योंकि अब ये क्या है, एसिमेट्रिक सेंटर बन गया, एक असममित कार्बन परमाणु बन गया जिसपे चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो ये क्या हो गया, ऑप्टिकली एक्टिव। तो किसी एक रूप का संश्लेषण हुआ, मान लो ये कौन सा बना हुआ है, माइनस, माइनस रूप बना हुआ है, माइनस मतलब ये माइनस लीवो रोटेटरी फॉर्म बनी हुई है इसकी। तो इस तरह से हम किसी एक रूप का संश्लेषण कर सकते हैं। ऐसे माइनस का किया, ऐसे ही हम अलग से प्लस का भी संश्लेषण कर सकते हैं। तो इस तरह से हम किसी ऑप्टिकली एक्टिव अभिकर्मक, उत्प्रेरक या विलायक का यूज़ करके assymetric synthesis कर सकते हैं। नोट कीजिए, देखते हैं और कौन-कौन सी विधियां हैं। ठीक है, नेक्स्ट विधि देखते हैं। दूसरी विधि है कि हम कोई ध्रुवण घूर्णक, घूर्णक मतलब ध्रुवण घूर्णक मतलब ऑप्टिकली एक्टिव क्रियाधार द्वारा, क्रियाधार द्वारा, क्रियाधार मतलब सबस्ट्रेट। अभी जैसे हमने क्या लिया था, इथाइल मिथाइल मेलोनिक एसिड लिया था ना, वो क्या था हमारा सबस्ट्रेट था, क्रियाधार था, उसी पर तो रिएक्शन कराई थी हमने, दिख रहा है, हाँ। तो वो क्या था हमारा सबस्ट्रेट, क्रियाधार था, उसी पर तो रिएक्शन कराई थी, लेकिन वो कैसा था, ऑप्टिकली इनएक्टिव था, क्योंकि उसमें सममिति का तल उपस्थित था। अब हम क्या लें, जो हमारा सबस्ट्रेट यानी क्रियाधार जिस पर हमको रिएक्शन करानी है, जिससे हमें संश्लेषण करना है, वही अगर हम कैसा लें, ऑप्टिकली एक्टिव लें। वहाँ पर हमने क्या लिया था, क्रियाधार जो था वो हमारा सबस्ट्रेट जो था वो तो था ऑप्टिकली इनएक्टिव, क्योंकि उसमें क्या था, तल उपस्थित था सममिति का, है ना। तो वो कैसा था, ध्रुवण अघूर्णक था। तो वहाँ पर हमने किसका यूज़ किया था, कोई ऑप्टिकली एक्टिव सबस्ट्रेट का यूज़ किया था, जैसे कि सॉल्वेंट भी हो सकता है, वो क्या हो सकता है, उत्प्रेरक भी हो सकता था, और अभिकर्मक जो हम रिएजेंट जिसकी रिएक्शन करा रहे हैं वो भी हो सकता था ऑप्टिकली एक्टिव। लेकिन यहाँ पर तो हम क्या ले रहे हैं, जो हमारा क्रियाधार है वही ले रहे हैं हम ऑप्टिकली एक्टिव। अब हमें ये खुद ऑप्टिकली एक्टिव है तो किसी दूसरे ऑप्टिकली एक्टिव पदार्थ की ज़रूरत नहीं है। देखते हैं तो यहाँ क्या होता है कि यदि हम ऑप्टिकली एक्टिव ले रहे हैं, इसका मतलब उसमें पहले से ही असममित कार्बन परमाणु उपस्थित है। तो यदि पहले से ही अणु में क्या उपस्थित हो, असममित कार्बन उपस्थित हो तथा उसमें पहले से ही एक एसिमेट्रिक सेंटर है और फिर हम क्या कर रहे हैं उसमें, फिर हम क्या कर रहे हैं, फिर हम उसकी रिएक्शन करा रहे हैं और रिएक्शन कराकर एक और सेंटर बना रहे हैं, है ना, पहले से ही उपस्थित था और एक और बना रहे हैं तथा, तथा किसके द्वारा, असममित, असममित संश्लेषण द्वारा जब दूसरा एसिमेट्रिक कार्बन बनाया जाता है तो, तो बनने वाले अप्रतिबिंब, अप्रतिबिंब रूपी, रूपी की बनने वाले अप्रतिबिंब रूपी क्या होते हैं, यहाँ पर पहले समझ लीजिए कि क्या होगा कि हमारे पास ऐसा मॉलिक्यूल था जिसमें एक सेंटर पहले से ही था, ठीक है, फिर हमने उस पर रिएक्शन कराई, दूसरा सेंटर और बना दिया रिएक्शन के थ्रू, असममित संश्लेषण। तो असममित संश्लेषण करेंगे तो क्या बनेगा, तो फिर वो क्या बनेगा, वो दो रूपों में बनेगा, उसके दो प्रतिबिंब, अ-, अप्रतिबिंब रूपी बनेंगे, डायस्टीरियो आइसोमर्स बनेंगे, ठीक है, जिसमें से एक की मात्रा क्या होगी, ज़्यादा होगी और दूसरे की क्या होगी, कम होगी। तो क्या लिखेंगे हम, तो बनने वाले अप्रतिबिंब रूपी में से एक की मात्रा अधिक बनती है, अप्रतिबिंब रूपी में से एक की अधिक मात्रा बनती है, अधिक मात्रा बनती है, ठीक है। ट्वेल्थ में आप लोगों ने एक रिएक्शन पढ़ा होगा, किलियानी सिंथेसिस। एग्जाम्पल में हम क्या ले सकते हैं, किलियानी संश्लेषण, ठीक है। कौन सा संश्लेषण ले रहे हैं हम, किलियानी संश्लेषण ले रहे हैं हम। सुना होगा ना, ट्वेल्थ में पढ़ा होगा जब आप लोगों ने बायोमोलिक्यूल्स पढ़े होंगे, जैव जैविक अणु पढ़े होंगे, तो वहाँ पर किलियानी संश्लेषण जरूर पढ़ा होगा, है ना। तो वहाँ पर क्या होता है, याद है ना, किलियानी संश्लेषण में क्या बनते हैं, अप्रतिबिंब रूपी बनते हैं। तो एक बनेगा ज़्यादा मात्रा में और एक बनेगा कम मात्रा में, है ना। जैसे कि हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, ये है, इस पे जुड़ा हुआ है सी टू एच फाइव, इधर जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, इधर जुड़ा हुआ है एच, ठीक है। और इस पर एक C double bond O group जुड़ा हुआ है। सी डबल बॉन्ड ओ मतलब एल्डिहाइडिक ग्रुप जुड़ा हुआ है। यहाँ पर देखें तो हमारे पास ये जो हमारा सबस्ट्रेट है, इसके अंदर ऑलरेडी एक एसिमेट्रिक सेंटर मौजूद है। एक ऐसा कार्बन मौजूद है जिससे चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। एक तरफ सी टू एच फाइव है, सी एच थ्री है, हाइड्रोजन है और सी एच ओ है। तो ये पहले से ही एक एसिमेट्रिक सेंटर है। जब मैं इसकी रिएक्शन किससे कराऊंगी, एच सी एन से कराऊंगी। तो यहाँ पर क्या होता है, एच प्लस और दूसरा क्या होगा, सी एन माइनस। ये क्या करेगा, ये जो कार्बोनिल ग्रुप है ये डेल्टा माइनस होगा और ये डेल्टा प्लस होगा, क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा होती है तो इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचता है। तो ये सी एन माइनस जाएगा और इस कार्बन पर अटैक कर देगा। जैसे ही अटैक करेगा ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ओ पर। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा सी एन जुड़ गया, एक बनेगा ओ एच, एक बनेगा एच, और ये तो पहले से ही था ही एच, यहाँ पर सी एच थ्री था और नीचे कौन था, सी टू एच फाइव। ठीक है, एक केंद्र पहले से ही था, यहाँ पर क्या बना, ओ माइनस बनेगा। जैसे ये बॉन्ड यहाँ जाएगा ओ माइनस बनेगा, ओ माइनस क्या करेगा, एच प्लस ले लेगा और क्या बना लेगा, ये बना लेगा। तो ये वाला केंद्र तो पहले से ही उपस्थित था, है ना। अब ये वाला केंद्र क्या है, नया बना है एसिमेट्रिक संश्लेषण द्वारा। इसको बोलते हैं हम योगात्मक अभिक्रिया भी बोलते हैं इसे। ये कौन सी अभिक्रिया हो रही है यहाँ पर, ये हो रही है योगात्मक अभिक्रिया, एडिशन रिएक्शन। क्या हो रहा है, योगात्मक अभिक्रिया हो रही है। सी एन माइनस गया और कार्बन पर जाकर जुड़ गया, तो इसको क्या बोलते हैं हम, योगात्मक अभिक्रिया भी बोलते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ यहाँ पर, एक सेंटर का निर्माण हुआ। ठीक है, मैंने बोला दो बनेंगे, तो दो क्यों बनेंगे, एक तो ये बन सकता है, अगर आप लोगों ने पढ़ी हो किलियानी सिंथेसिस तो आपको पता होगा इसमें दो रूप बनेंगे, जिसमें एक में एच होगा लेफ्ट हैंड साइड पर तो दूसरे में होगा राइट हैंड साइड पर। एक में क्या होगा, O H left hand side पर होगा और एक सॉरी एक में ओ एच होगा राइट हैंड साइड पर और दूसरे में ओ एच होगा लेफ्ट हैंड साइड पर। ठीक है, तो इसके दो रूप बनेंगे। ठीक है, जैसे सी एन अटैक करेगा कार्बन पर क्या आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड, और सिंगल बॉन्ड पर हम जानते हैं क्या हो सकती है, रोटेशन हो सकती है, पॉसिबल है। तो क्या हो सकता है कि ओ एच ग्रुप इस साइड भी हो सकता है और हो सकता है कि घूमकर दूसरी साइड पहुंच जाए। तो इसके क्या प्राप्त होते हैं हमको, दो रूप प्राप्त होते हैं। तो ये दोनों आपस में क्या है, ये दोनों आपस में अप्रतिबिंब रूपी हैं। कैसे हैं, अप्रतिबिंब रूपी हैं। तो आगे क्या होगा, फिर मैं इसका क्या कराऊंगी, फिर मैं इन दोनों का क्या कराऊंगी, फिर मैं इन दोनों का अम्लीय जल अपघटन करा दूं। क्या करा दूं, अम्लीय जल अपघटन करा दूं। तो ये जो सी एन ग्रुप है हम जानते हैं किस में चेंज हो जाएगा, किया होगा ट्वेल्थ में आप लोगों ने बहुत। सी एन ग्रुप किस में चेंज हो जाएगा, सी एस थ्री में चेंज हो जाएगा। और ये क्या है, H C S three C two H five, ऐसे ये भी किस में चेंज हो जाएगा, सी ओ ओ एच में चेंज हो जाएगा। एच, ये है ओ एच, ये है H C S three C two H five. इसमें से एक रूप बनेगा ज़्यादा और एक रूप बनेगा कम। ठीक है, ये जो प्लस फॉर्म है, ये वाला जो है प्लस, ये बनेगा अल्प मात्रा में। कैसा बनेगा, अल्प मात्रा में, यानी कम मात्रा में। और ये जो माइनस है ये कैसा बनेगा, अधिक मात्रा में। तो ओवरऑल इसकी मात्रा ज़्यादा है माइनस वाले की, तो ओवरऑल जो हमारा सॉल्यूशन रहेगा वो कैसा रहेगा, माइनस वाले की मात्रा क्या है, ज़्यादा है, तो जो ओवरऑल सॉल्यूशन रहेगा वो लीवो रोटेटरी रहेगा। इस तरह से हम, इस तरह से हम इनको पृथक कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा जो रिएक्ट, तीसरा जो है, तीसरी जो विधि है, नोट कर लिया, तीसरी जो विधि है asymmetric synthesis की, हालांकि विधियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन जैसे जैसे आप हायर classes में जाओगे तो विधियों की संख्या भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तीसरा जो हम यूज़ कर सकते हैं वो है एंजाइम के उपयोग द्वारा। एंजाइम के उपयोग द्वारा, एंजाइम का उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं, असममित संश्लेषण कर सकते हैं किसी एंजाइम के उपयोग से, ठीक है, द्वारा। तो हम इस विधि में किसका यूज़ करते हैं, एंजाइम का यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जब हम किसकी बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड की एच सी एन से अभिक्रिया, एच सी एन से अभिक्रिया, इसको किसी एंजाइम की उपस्थिति में कराया जाता है। कौन सा एंजाइम है, इमल्सिन। इमल्सिन एंजाइम की उपस्थिति में कराने पर, जब इस रिएक्शन को मैं इमल्सिन एंजाइम की उपस्थिति में कराऊंगी तो कोई एक रूप ज़्यादा बनेगा, कोई एक रूप क्या होगा, बनेगा, ठीक है। तो किसी एक रूप की प्राप्ति होगी। तो इमल्सिन एंजाइम की उपस्थिति में कराने पर मेलडोनिक अम्ल बनता है। कौन बनता है, मेलडोनिक अम्ल बनता है। एक एसिड बनता है जिसे बोलते हैं मेलडोनिक एसिड बनता है। क्या रिएक्शन होगी, बेंजल्डिहाइड क्या होता है, बेंजल्डिहाइड मतलब ये बेंजीन की रिंग होगी इस तरह से, और उस पर क्या लगा होगा, बेंजल्डिहाइड है, है ना। तो बेंजीन की रिंग और बेंजीन की रिंग पर क्या लगा होगा, सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है, एल्डिहाइडिक ग्रुप लगा हुआ होगा। ये क्या है, यही है हमारा बेंजल्डिहाइड, ठीक है। जब इसकी रिएक्शन मैं किससे कराऊंगी, एच सी एन से कराऊंगी, किसकी उपस्थिति में, इमल्सिन एंजाइम की उपस्थिति में। तो बिल्कुल वैसी रिएक्शन होगी जैसे अभी हुई थी। सी एन माइनस जाएगा, यहाँ अटैक करेगा, ओ पर ये बॉन्ड मूव करेगा, ओ माइनस बनेगा, तो क्या प्राप्त होगा, ये प्राप्त होगा हमें कुछ इस तरीके से, सी ओ एच, यहाँ पर एच और यहाँ पर क्या आ जाएगा, सी एन आ जाएगा। क्या प्राप्त हुआ हमको, सी ओ एच सी एन। फिर हम सी एन का क्या कराते हैं, जैसा कि अभी कराया था, क्या कराएंगे, अम्लीय जल अपघटन। अम्लीय जल अपघटन भी करा सकते हैं और क्षारीय जल अपघटन भी करा सकते हैं, ये पता है ना, ये तो आपको ट्वेल्थ में कराई होंगी ये रिएक्शंस, ठीक है। तो क्या होती है, तो क्या होता है, यहाँ पर सी ओ एच एच और यहाँ पर क्या बन जाता है, सी ओ ओ एच बन गया। क्या बन गया, सी ओ ओ एच। ये क्या है हमारा, यही है हमारा मेल्डोनिक एसिड। क्या है, मेल्डोनिक एसिड। तो इस तरह से मेल्डोनिक एसिड प्राप्त हुआ, वो भी कौन सा, केवल एक रूप प्राप्त होता है, कौन सा, माइनस। क्या प्राप्त होता है हमको फाइनली, माइनस। ठीक है, तो हमें माइनस मेल्डोनिक एसिड प्राप्त होता है। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, assymetric synthesis करा सकते हैं, किसी एक प्रतिबिंब रूपी को अधिक मात्रा में प्राप्त कर सकते हैं, या क्या के एक प्रतिबिंब रूपी को प्राप्त कर सकते हैं अलग-अलग तरह के रिएक्शंस द्वारा, एंजाइम का यूज़ करके, या फिर जो हमने सबस्ट्रेट लिया है वही ऑप्टिकली एक्टिव ले लें, या फिर हम जिसके साथ रिएक्शन करा रहे हैं वो ऑप्टिकली एक्टिव हो, तो हम assymetric synthesis कर सकते हैं। इसकी और भी विधियाँ हैं जो आप हायर classes में जाएंगे तब पढ़ेंगे। अभी के लिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।